नमस्कार, हमें विवेकान अंजादव, आप देख रहे हैं The BNY News, हर्याना विधान सबा चुनाओ, मैं सबसे होड़ सीट करनाल विधान सबा माना ज़ा रहा है, वहाँ एक और जहाँ हर्याना के मुख्ध मंत्री, भाजबा उम्मिदवार, मनोहरलाल खटर ताल खोक रहे हैं, वहीं दूसरी और, जेजेपी के उम्मिदवार पूर्ब सैनिक vigil तीज बहादुर जादव ताल खोक रहे हैं, दोनों उम्मिदवारों की लराइ रोचक पन्तीद दीख रही हैं, तीज बहादुर जादव एक ऐसे सैनिक हैं, जिनोंने B.S. में खराब खाना दिये जाने का बीरोध किया था और उन्हों ने नरेंदर मोदी जी के खिलाब बनारस में चुनाव लगने के लिए ताल फोका था और उनकी परचा रद कर दी गई थी काफी ववाल मचा और बनारस से पीम मोदी चुनाव जीत गए अब तेज बहादुर को टकर देने के लिए हरियाना के करनाल विध्यान सवा से चुनाव लगने हरियाना करनाल में जेजेपी के कारेकरताओं ने जमकर चुनाव परचार का कमान समहाल रखा है चुकि तेज बहादुर जादव को पुलिस ने जहासी में गिरफदार कर लिया एक घटना घटी पुस्पेंदर की इंकाउंटर कर दी गई और उस पर पुलिस पर अरोफ लगा कि निर्दोस को मार दिया गया लास भी पड़ी जनों को नहीं दिया गया उन लोगों ने स्वेंग लास का भी दहन कर दिया और इस मामले को लेकर तेज बहादुर जादव उत्तर परदेश की जहासी में धारना परदर्सन कर रहे थे रात एक बजे उन्हें सरकार के द्वारा साजिस के तहज मनोहरलाल खटर के मुश्किलों को कम करने के ख्याल से गिरफदार कर जेल भेज दिया गया लेकिन छुनाओ परचार अब भी पड़े ही जूड़ों पर है तेज बहादुर जादव को साजिस के तहस जेल भेजा जाना जन्रता को खलने लगा किसी भी वेक्ति की अगर काउंटर कर दी गई आखिक क्या आरोप था या साबित होना चाहिए और परिजन का मांग है कि 302 का मुपदमा उन वेक्ति पर लगना चाहिए जिसने गोली मारी और लास भी परिजन को नहीं दिया गया जो परजयतंत्र और मौली का दिकार की खिलाब है इन बातों को लेकर तेज बहादुर जादो आंधोलंग पर बैठे थे एक वजे रात में गिरफदार किया गया गिरफदारी होने के बाद लाहर सी दौड़ परी हर्याना के करनाल में और लोग तुगलकी फर्मान और अंग्रेजी हुकूमत याद करने लगे और मनोहर लाल खटर की मुश्किले बढ़नी लगी है करनाल बिधान सबा की लडाई रोचक हो चुकी है और वहां तेज बहादुर जादो बनाम मनोहर लाल खटर की लडाई है मनोहर लाल खटर करनाल विधान सबा में पिछले बार चुनाव जीते और उन्हें मुखमंतरी बनाया गया इस बार मनोहर लाल खटर को काफी मुश्किलों का शामना करना पड़ेगा चुकी तेज बहादुर जादों का कहना है कि सैनिक किसी जाती धर्म के नहीं होते वो देश के किसान के बेटा होते हैं और सैनिकों के लिए सब बड़ावर है सैनिक हैं उनसे किसी को कोई गिला सिक्वा नहीं होता और पुलवामा की बात भी करते हैं तेज बहादुर जादब ने कहा कि हमने प्रस्न उठाया था कि पुलवामा की अब तक जाच क्यों नहीं हो पुलवामा घटना के बारे में पदादिकारी कहते हैं कि चुक हुई लेकिन उसकी जाच क्यों नहीं हुई क्या माना जा सकता है कि या घटना सरगार द्वारा करवाया गया हो तरह तरह की बाते हैं यह आरोप लगती रहती है और हरियाना में चुनावी विगुल बच चुका है 21 अक्टूबर को मतदान होना है सारे उम्मिदवार अपने छेतर में जमे हुए हैं चुनावी परचार करना है जेजेपी के बढ़ते हुए प्रभाव को देखकर भारते जनता पार्टी की निंद उड़ चुकी है मनोहर लाल खक्तर को काफी मुश्किलों का शामना करना पड़ रहा है तेज बहादुर जादव के कारे करता तेज बहादुर जादव के पड़िजन सहीत अन्य लोग काफी मुस्तैदी के साथ चुनावी परचार को तेज करते जा रहे हैं और मनोहर लाल खक्तर जी का मुश्किल वरता जा रहा है अब देखना यह होगा कि जनता क्या मनोहर लाल खक्तर को फिर दुबारे माला पहनाती है या एक देश फक्त सैनिक तेज बहादुर जादो जिसने हिम्मत किया मोदी के खिलाप लड़ने का जिसने हिम्मत किया खक्तर के खिलाप लड़ने का क्या प्रजयतंत्र में जनता की अवाज उठाने वाले को जनता चुनती है यह तो वक्ती बताएगा दोस्तो लडाई रोचक है मनोहरलाल खटर की मुश्किलें बढ़ चुकी है तेज बहादुर जादव की जनधार तेजी से बढ़ती जा रही है चारो और तेज बहादुर जादव की बाते हो रही है उनकी जीत पकी मानी जा रही है लेकि जनता का मत है जनता आप किस करवट बैठती है या तो वक्त आने पर ही पता चलेगा दोस्तों मेरे वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक करें सेर करें कॉमेंट करें सब्सक्राइब करें साथ ही साथ मेरे पेस्बूक पेज को लाइक करना न भूले धन्दवाद